Welcome back to Jaago Lahore. जनाब, Lahore की बात करें तो Lahore में जो क्या सूरत हाल है चिकन की, ये आज हम आपको बताने वाले। चिकन सस्ता हो गया और जब भी कल मुझे मेरी भाभी बता रही कि अम्मी मेरी गई तुम्हारा प्रोग्राम देखकर उन्होंने देखा चिकन सस्ता हो गया, वो फ़ौरन चिकन लेने चली गई। तो बहुत सारे लोग जो है टीवी देखकर जाते होंगे कि अच्छा चिकन सस्ता हो गया तो मैं लेने जा रहा हूँ। तो जनाब चिकन के क्या रेट्स हैं, हमारे नुमाइंदे राना फहद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी राना फहद।
जी बिल्कुल उर्मिला, चिकन सस्ता हो गया था मगर अब दोबारा जो है वो चिकन महंगा होता जा रहा है। ईद कुर्बान के वक्त जो है वो ईद कुर्बान के फ़ौरन बाद चिकन की कीमत जो है वो 118 115 रुपये तक पहुंच गई थी, मगर आज जो है चिकन की कीमत 139 रुपये तक पहुंच गई है और मुख्तलिफ जगहों पर 145 रुपये में भी जो है वो चिकन फ़रोख्त किया जा रहा है। तो पिछले हफ्ते की बात की जाए, अगर पिछले हफ्ते चिकन की कीमत 120 रुपये थी और इस हफ्ते जो है वो चिकन की कीमत 139 रुपये है और ये मुसलसल जो है वो चिकन की कीमत में अब इजाफा होता जा रहा है क्योंकि मुहर्रम उल हराम है और इन दिनों में जो है वो न्याज़ों का सिलसिला जारी होता है, न्याज़ हुसैन दी जाती है, तो यही वजह है कि चिकन बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली चीज़ है, इसलिए इसकी कीमत में भी जो है अब इजाफा देखने में आता जा रहा है। हमारे साथ यहाँ पर दुकानदार भी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं क्या कहना है इनका, चिकन की कीमत क्यों बढ़ रही है। अच्छा भाईजान, मुझे बताइएगा चिकन की कीमत में क्यों इजाफा होता जा रहा है दोबारा?
अभी चिकन का यही आपने जो बात की है बिल्कुल ठीक बात है। मुहर्रम हराम की वजह से ना गोश्त की जो है ना पैदावार उसमें वही चीज़ है, लेकिन आगे डिमांड में इजाफा होता जा रहा है, तो चिकन की किल्लत की वजह से भी रेट इसका जो है वो दिन ब दिन अभी बढ़ता जा रहा है। कल से और आज से तकरीबन 5-6 रुपये का फ़र्क बढ़ गया और कल उम्मीद है हो सकता है कि और बढ़ जाए। शॉर्टेज की वजह से
अच्छा, आइंदा दिनों में जो आने वाले दिन है, इन दिनों में ज़्यादा कीमत बढ़ने की उम्मीद।
ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा शार्ट, 9वीं 10वीं मुहर्रम में तो ये बिल्कुल ज़्यादा शार्ट करेंगे चिकन। तो वो उनको पता है कि ये डिमांड इनकी बढ़नी बढ़नी है, गोश्त इस्तेमाल वाली चीज़ है, ये आने आने, तो लेकिन ये नहीं, यानी कि इनको कोई ख्याल नहीं है।
अच्छा, ऐसा क्यों होता है? दुनिया में जिस भी मुल्क में जाएं कोई ऐसा त्यौहार हो तो वहाँ पर जो है वो अशिया की कीमतों में कमी आ जाती है, मगर pakistan में जो है वो अब मुहर्रम हराम आने वाला शुरू हो चुका है और इन दिनों में जो है वो गोश्त की कीमत में इजाफा हो गया है, इसकी क्या वजह है?
ये आपकी नहीं, ये सदियों से ऐसे चलता आ रहा है, इनकी हरकतें हैं ये इनकी वजह से तो।
चिकन की कीमतों में इजाफा हो रहा है, चूंकि नज़र न्याज का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा मुहर्रम में, तो ऐसे में चिकन के रेट्स हैं जो उनको पर लग चुके हैं। बहुत शुक्रिया राना फहद कि आप हमें अपडेट कर रहे थे। जनाब डिस्कशन कर रहे थे ख़वातीन के हवाले से और अभी हम ज़रा बच्चों पे आते हैं। बच्चों में हम बात करते हैं, बच्चों के मसाइल होते हैं, कुछ ना कुछ स्ट्रेस होते हैं। सिर्फ बड़ों को स्ट्रेस नहीं होता, बच्चों को भी उतना ही स्ट्रेस होता है, बल्कि शायद हमारे स्ट्रेस से थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है, क्योंकि वो एज ऐसी होती है कि उनके लिए यही स्ट्रेस बहुत बड़ा होता है। तो आज हम बच्चों के स्ट्रेस पर बात करने वाले हैं कि क्यों होता है, बच्चों में स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, किस तरह से इसको केटर करना है। उस पर हमारे साथ मौजूद होंगी डॉक्टर सबा, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं। Welcome करेंगे डॉक्टर सबा, कैसी हैं आप?
Thank you.
Thank you so much for coming doctor Saba. हम बच्चों की बात करते हैं, कई तरह के स्ट्रेस होते हैं, स्कूल में किसी क्लास फेलो से झगड़ा हो गया, एग्जाम आ गए सर पे, टेस्ट है, नंबर कम आए, मामा को कैसे बताना है, बहुत सारे स्ट्रेस है।
इस वक्त देखा जाए तो बड़ों से ज़्यादा मुझे लगता है कि बच्चों को ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि एक तो उनकी ग्रोइंग एज होती है, हार्मोनल चेंजेस आ रहे होते हैं, दूसरा उनको लगता है कि एक जनरेशन गैप, आप किसी 4-5 साल के बच्चे से भी मिलें तो वो ये कहेगा मेरे मामा पापा मुझे अंडरस्टैंड नहीं करते। उसकी वजह यह है कि उन्होंने एक अपने जहन में बिठाया हुआ है कि जो मैं समझता हूँ और जो मेरे स्कूल में मेरी बातचीत हो रही होती है वो मेरे पेरेंट्स को अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो बेसिक बच्चों पे जो इस वक्त स्ट्रेस है वो एक पढ़ाई का बहुत बड़ा प्रेशर है, दूसरा अपनी फैमिली के साथ उनको समझ नहीं आ रही होती किस तरह से चलना है, मतलब अपने पेरेंट्स को कौन सी बात बतानी है कौन सी नहीं। पेरेंट्स अपनी तरफ से welcome करते हैं कि आप हमें सब कुछ बताएं, लेकिन डाइजेस्ट नहीं कर पाते ना।
वो डर है,
मतलब जैसे सपोज बच्चा is coming and telling something to mama, लेकिन मामा उसको थोड़ी देर तो सुनेगी, फिर उसके बाद डांटना शुरू कर देगी और टॉन्ट में चेंज हो जाएगा, अच्छा तो तुमने
कोई वो हफ्ते बाद वो आपको टॉन्ट सुनने को दोबारा मिलेगा।
<laughs>
ये तो अभी तक होता है हमारे साथ।
एग्जैक्टली, तो वो बच्चा नेक्स्ट टाइम आते हुए मामा के पास सोचेगा कि ये मैंने लास्ट टाइम बताया था तो क्या हुआ बड़े जो होते हैं वो दोबारा दोबारा ट्रस्ट कर सकते हैं, लेकिन बच्चे नहीं करते।
क्या हुआ था। नहीं करते।
वो हमेशा एक बात समझ लेते हैं कि अच्छा एक बंदे ने मुझे खराब किया था, वो दोबारा उसके पास नहीं
एज में सिर्फ डांट का ही डर डॉक्टर सबा बहुत होता है,
बहुत ज़्यादा होता है। और दूसरा जो हमारे स्कूल्स का सिस्टम है इस वक्त वो इतना प्रेशराइज करने वाला है कि हम उसके बारे में ये नहीं कह सकते कि स्कूल एक पीसफुल जगह है। मतलब टीचर्स का जो कैथार्सिस होता है वो बच्चों पे हो रहा होता है, फिर कंपटीशन वहाँ पे होता है, पीयर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। और मैंने थोड़ा सा ये भी फील किया है कि जो टीचर्स की साइड से कंपैरिजन है बच्चों में, मतलब जो किसी स्टेटस वाले का बच्चा है, पैसे वाले का बच्चा है या जानने वाले का, तो उसको बहुत इंपॉर्टेंस देना, स्पेशली प्राइवेट स्कूल्स में ये बहुत ज़्यादा है। जैसे सपोज बड़े बड़े स्कूल शफात देख लें, LGS देख लें, बीकन हाउस देख लें, so these are the thing that's giving stress to children.
No doubt.
और उसके अलावा फिर जब बच्चे उस स्ट्रेस से बाहर निकलते हैं, मोस्टली इस वक्त बच्चे जो स्ट्रेस की वजह से परेशान होते हैं, ज़्यादातर बच्चे एग्रेसिव हो जाते हैं या फिर वो खामोशी में आ जाते हैं। मतलब एग्रेसिव हो जाते हैं कुछ बच्चे और कुछ बच्चे खामोश रहना शुरू कर देते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि घर वाले भी उनको नोटिस नहीं मतलब बच्चा जब 1 साल, 2 साल, 3-4 साल उसमें, और यही वक्त होता है जिसमें बच्चे हरासमेंट का भी शिकार हो जाते हैं और बुली भी बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि उन्हें रिस्पॉन्ड नहीं करना आता।
करते हैं।
और जब एक बच्चा स्ट्रेस में होगा, बुली होता जाएगा, हरास होता जाएगा, ना वो किसी से डिस्कस करेगा, ना वो उसको कोप कर सकेगा। So these are the important thing जो बच्चे को स्ट्रेस देती हैं।
जैसे भी आप बात करी थी कि हम बच्चों को स्कूल में, इवन टीचर्स में भी हमें ये चीज़ देखने में आती है कि वो अगर किसी को स्नब भी कर रही हैं तो वो 10 बच्चों के सामने इंसल्टिंग वे में करती हैं। तो मेरे ख्याल से वो बच्चा जब घर आके बताता है ना, कभी कभी तो पेरेंट्स लड़ने भी पहुंच जाते हैं, लेकिन कभी कभी कहते हैं कि तुमने कुछ किया ही होगा, यही कहा जाता है कि तुमने कुछ किया ही होगा।
मोस्टली यही कहते हैं।
तो वो सारी चीज़ें जो बच्चे फिर जब कन्वे करते हैं पेरेंट्स को, तो वो बहुत अजीब सा एक सिनेरियो हुआ और मेंटल स्टेट एक डिफरेंट हो जाती होगी।
और वैसे भी मेरा ख्याल है कि बच्चे जब पेरेंट्स को आके कन्वे करते हैं, पेरेंट्स की हैंडलिंग अच्छी नहीं है। कुछ पेरेंट्स लड़ने पहुंच जाते हैं, कुछ पेरेंट्स वहाँ जाके और गलत चीज़ें लेकर आकर बच्चों को तंग करते हैं।
करते हैं।
जैसे अभी देखा जाए, पहले ये होता था कि पेरेंट्स बड़े अच्छे तरीके से हैंडल करते थे, टीचर से जाके बात की, सॉल्व करने वाला रवैया। यहाँ पे अगर बच्चा कोई बात घर लेकर आता है, यहाँ तो टीचर से बार बार लड़ाई हो रही होती है, वो बच्चा स्कूल से फाइनली निकल जाएगा, या फिर ऐसा होगा कि टीचर उसको टॉन्ट करना शुरू कर देगी कि अब मैंने तुम्हें ये कहा है तो तुम अपने पेरेंट्स को ले आओगे।
पेरेंट्स को ले आए हो।
So the best handling is that parents तक अगर कोई बात पहुंचती भी है तो वो बच्चे के लेवल पे लेके टीचर से पूछें जाके कि ऐसा कुछ हुआ था, रादर देन टेलिंग जो बच्चे ने स्टोरी बताई हो।
स्टोरी पता है, क्योंकि बच्चा तो डेफिनेटली अपनी तरह से इंटरप्रेट करता है।
ऑब्वियसली अपनी वो परसेप्शन से बताएगा ना, और बच्चे की परसेप्शन तो छोटी ही होगी।
इवन घरों में भी अब डॉक्टर साहब ये प्रैक्टिस देखने में आती है, अगर बच्चा को उल्टा काम करता है तो हम फ़ौरन से डांट देते हैं, मुझ समेत मैं भी अपने नेफ्यूज और नीस के साथ यही करती हूँ। लेकिन बाद में यही होता है कि वो बच्चा डर के मारे अगली बार वो चीज़ बताता नहीं है हमें,
बात यह है कि बच्चा वो शरारत करता रहेगा बार बार, लेकिन वो छुप के करना शुरू कर देगा।
छुप के करता रहेगा। मैं एक चीज़ शेयर करूँगी, मेरा नेफ्यू है मीसम, उसको आदत है कि वो बनाना से नहीं खाता, वो केला नहीं खाता। अब उसको उसके अब्बा रोज़ कहते हैं केला खाओ और उसको पकड़ाते हैं ज़बरदस्ती। वो क्या करता था, वो केला मेरी ना वार्डरोब खोल के उसके अंदर डालाता था। अच्छा, वो केला जब अंदर होता था तो कोई, मैंने कुछ अरसे बाद सफाई की तो अंदर से 3-4 केले निकले। अब मैं पूछ रही हूँ ये किसने किया, किसने किया, एंड I was shocked कि वो उसने मुझे देखा, मुझे समझ आ गई कि इसने किया है। तो मैंने उसको डांटा नहीं, मैंने उससे कहा प्यार से। तो अब वो हमारे घर में ना उसको उसके अब्बा भी हंसते हैं कि मैंने कहा जब एक बच्चे को आप ज़बरदस्ती कोई चीज़ देंगे, उस पर ठोसेंगे, तो वो यही कहेगा कि वो जा जा के कहीं ना कहीं।
हाँ, ऑब्वियसली। हाँ,
और मैंने कहा अभी घर साफ करो तो 4-5 जगहों से तो और निकल आएंगे।
और आपकी जगह मेरा ख्याल है उसे ज़्यादा अच्छी सेफ लगी हो।
अच्छी सेम लगी उसे, ज्यादा फुप्पो ने अलमारी तो साफ करनी नहीं अंदर लगा।
नहीं, मेरा ख्याल है हाँ, ये भी बहुत पेरेंट्स को इस वक्त प्रॉब्लम आ रहा है कि बच्चे सब कुछ खाते नहीं हैं।
हाँ, खाते नहीं है,
आप बच्चों की एसोसिएशन एक food के साथ डेवलप करेंगे, वो ज़रूर खाएंगे, लेकिन फोर्सफुली उन्हें देना, जैसे अब एक मदर मेरे पास आई, वो कहती मैं बच्चे को रोटी देती हूँ, ये बेड के पीछे गिरा देता है, और हाँ लिटरली, और कहती मुझे पता ही नहीं चला 6 महीने गुजर गए और इतनी रोटियां निकली बेड के पीछे से।
डेवलप खाएंगे।
सो it's mean कि आप बच्चे को क्यों इतना प्रेशराइज कर रहे हैं।
करे जो चीज़ पसंद है। अच्छा, हमारे घर में यही प्रैक्टिस नॉर्मली अब हर घर में यही होती है कि आप बच्चे को ज़बरदस्ती खिलाते हैं, हालांकि बड़े बूढ़े यही कहते हैं कि जब इनको भूख लगेगी ना ये खा ही लेंगे।
हाँ हाँ, खुद ही खा लेंगे। यस एग्जैक्टली।
हाँ, ये होता है। लेकिन माएँ बेचारी बेचारी कॉन्शियस हैं, उनको भी होता है हमारा बच्चा को सेहत वेहत बनाए, पढ़ना है इसने,
लेकिन मैंने देखा है कुछ पेरेंट्स इस बात पे भी बिल्कुल अटेंटिव नहीं है, मतलब they don't care कि उनके बच्चे ने सारा दिन कुछ खाया है या नहीं खाया।
नहीं खाए।
मुआशरा चेंज होता जा रहा है ना, पेरेंट्स are so busy, उनको बस जैसे ही वो देखते हैं अच्छा 2.5-3 साल का बच्चा हो गया, वो ये तो बड़ा अक्लमंद हो गया, और वो उसको मेड के पास छोड़ के चले जाएंगे।
बिल्कुल, हाँ हाँ,
वो वक्त होता है जिसमें बच्चा स्ट्रेस लेता है, खुद एक्सप्लोर करता है, मेड के साथ उसकी बुरी इंटरेक्शंस होते हैं, मतलब मेड उसको मार भी देती है, पूछने वाला कोई नहीं है, और बच्चा जब वापस माँ आएगी उसको बताएगा तो मदर will not listen, क्योंकि उसको मेड भी बहुत अजीज़ है।
लेता है। हम्म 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 हम्म
So these are the important thing. But मुझे लगता है बच्चे के 2 साल से लेके 7 साल की उम्र तक जो उसके दिमाग को हिट करने वाली चीज़ें हैं वही उसका अगला स्ट्रेस बनाते हैं और मेंटेन करते हैं।
हम्म हम्म बनाती है, बिल्कुल।
सो ये वक्त होता है जिसमें मेरा ख्याल है पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा ध्यान चाहिए होता है। मैं ये नहीं कहती कि मेड के अंडर ना हो, लेकिन पेरेंट्स कुछ सुने भी उनको।
क्योंकि एक वर्किंग, अभी डॉक्टर साहब आप कहने से पहले हम वर्किंग वुमेन और हमारे पास एक कॉलर भी आई इकरा, वो यही कह रही थी कि मेरे 3 बच्चे हैं, मैं संभालना भी है, घर भी देखना है, मैनेज भी करना है, मेड के पास छोड़ देती हूँ, मदर इन लॉ होती है, लेकिन एट the end जो टाइम माँ या बाप दे सकता है वो कोई और तो उसको कंपनसेट नहीं कर सकता।
हाँ। हाँ, लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर सपोज़ आप अपने बच्चे को सारा दिन छोड़ के भी जाते हैं तो at the end of the day उसको सुने तो सही what he is saying, क्योंकि मोस्टली ये होता है हम रात को थके हुए आते हैं, हम कहते हैं इसको भी सुला दो, और बच्चे के अंदर वो चीज़ें पैदा होती होती जमा होती वो कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है और फिर एट लास्ट वो एग्रेशन में निकलता है।
hmm हम्म हम्म
जैसे अक्सर बच्चे जो चुटकियाँ काट रहे होते हैं माँ को, या मतलब नाखून मार रहे होते हैं लोगों के दरमियान बैठ के, या बार बार कह रहे होते हैं उठो यहाँ से चले यहाँ से चले, तो ये स्टबर्ननेस सिर्फ तब आती है जब वो कुछ ऐसी चीज़ें फेस कर रहे होते हैं जो वो बता नहीं पाते, और मदर्स को भी उनको समझ नहीं आती कि हम इस पर क्या करें, वो भी मारना शुरू कर देती हैं और बच्चे की वो चीज़ भी बनते बनते बहुत ज़्यादा एग्रीवेट हो जाती है।
हम्म हम्म बता नहीं पाते हैं, ठीक है, एग्रेट हो जाती है। ठीक हो गया। डॉक्टर सबा तो हमारे साथ मौजूद हैं, हम डिस्कशन कर रहे हैं स्ट्रेस जो बच्चों में मुख्तलिफ तरह के होते हैं। हमने चिकन की सूरत हाल पर तो बात की, हमारे नुमाइंदे जो हैं हाफिज़ नदीम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स पर कि उनकी महंगाई का क्या आलम है, ये हमें हाफिज़ नदीम बताते हैं। जी हाफिज़ नदीम।
जी बिल्कुल अरमिला, महंगाई का तो ये आलम है कि महंगाई को जो है वो आग लगी हुई है। सब्जियों की कीमतों को इस वक्त मुकम्मल तौर पर आग लग चुकी है। मैं इस वक्त सिंहपुरा सब्जी मंडी में मौजूद हूँ और यहाँ पर कल की निस्बत जो है वो आज कुछ सब्जियाँ जो है वो महंगी हुई हैं और महंगी होने के बाद कितनी महंगी फ़रोख्त की जा रही हैं ये मैं आपको बता दूं। पहले मैं आपको उनकी कीमतों के बारे में बताता चलूं कि जो आलू हैं वो 35 रुपये, प्याज 27, लहसुन जो है वो 85 रुपये, अदरक 176 रुपये, सब्ज मिर्च 74, मटर जो है वो 116 रुपये इस रेट लिस्ट पर जो है वो मुकर्रर की गई हैं। लेकिन यहाँ पर जो है जो ख़रीदार हैं बकौल उन लोगों के कि ये जो है डबल कीमतों पर यहाँ पर दुकानदार जो है वो सब्जियाँ फ़रोख्त कर रहे हैं। यानी अगर मटर की बात की जाए तो मटर इस रेट लिस्ट पे 50 रुपये लिखे हुए हैं, लेकिन यहाँ पर 100 रुपये तक फ़रोख्त किए जा रहे हैं। इसी तरह जो दूसरी सब्जियाँ हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो महंगी फ़रोख्त की जा रही हैं, जिसकी वजह से लोग तो बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। उनकी जानिब से यही कहना है कि ये किस तरह की जो है वो तब्दीली देखने में आ रही है, क्योंकि इन कीमतों पर जो है वो मुकम्मल तौर पर कंट्रोल नहीं हो सका। मेरे साथ एक साहब भी मौजूद हैं, ख़रीदार हैं, उनसे बात करते हैं, उनकी राय जानते हैं कि वो इस बारे में क्या कहेंगे। भाईजान, क्या आप क्या कहेंगे कि ये सब्जियों की कीमतें जो हैं वो इस रेट लिस्ट पे के मुताबिक क्यों नहीं मिलती हैं?
सर जी, इसलिए जो दुकानदार हैं वो कहते हैं हमें जो बोरियां मिलती हैं एक ठीक होती है, दूसरी ख़राब होती है, इसमें वादा घाटा जो होता है वो इसलिए रेट इजाफी में बेचते हैं। लेकिन
यानी ये जो कीमतें हैं वो क्वालिटी उनकी सब्जियों की बेहतर नहीं होगी?
बेहतर थोड़ी किसी में है किसी में नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वो कहते हैं इसलिए हम महंगी बेच रहे हैं कि ऊपर से जो है निगरानी नहीं है, ज़ेरे निगरानी हमें इस रेट लिस्ट पे नहीं मिलती, इसलिए हम इजाफी रेट पे।
जी बिल्कुल, इनकी जानिब से यही कहना है कि इस रेट लिस्ट पर जो है वो सब्जियां नहीं मिलती, इस वजह से ये लोग जो है यहाँ पर महंगी सब्जियां फरोख्त करने पर मजबूर होते हैं। और सब्जियां जब यहाँ पर आती हैं तो उनको डिवाइड किया जाता है दो हिस्सों में, जिनकी क्वालिटी जो है वो बेहतर होती है उसकी कीमतें जो है वो अपनी मर्जी के मुताबिक यहाँ पर लगाई जाती हैं, लेकिन जिनकी
ठीक है, अपनी मर्जी के मुताबिक जो है कीमतें वसूल की जाती हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज़ नदीम, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमें टैलेंट भी ज्वाइन करेगा। आप देखते रहिए Jaago Lahore.